ये है BPA Network और आप देख रहे हैं BPA News नमस्कार आप देख रहे हैं BPA News देश का सच दिखाते हैं हम कानपूर समवादाता अब्दुलनिसार की रिपोर्ट आज पत्रकार वारता में जानकारी दी गई कि 23 अक्टूबर को लिटिल शेफ्ट में आईजित होने जा रहा है जियोती इन कार्प वा ग्रांड पटेल रिसॉर्ट द्वारा कानपूर फैशन वीक सीजन फाइव इसकी जानकारी दी आईए सुने अब्दुलनिसार कानपूर फैशन वीक और नाइस करते हैं ये सिर्फ सीजन वीका है और मैं बहुत उमीद में हूँ कि कानपूर का अभी तक का सबसे बड़ा इवेंट होगा और मुझे नहीं रहता कि इनके लावा कोई और इस तरीके का इवेंट और नाइस कर भी सकता है और सबसे बड़ी इस एवेंट से बहुत प्रोशन मिलता है और कानपूर शहर इनकी वज़े से और हम जैसे लोगों की वज़े से बहुत लो कर सकता है और अब मैं आपको इस कैफे के बारे में बनाना चाहता हूँ ये मेरे यापी ब्रैंड का दूसरा कैफे है यहां पर कोणले का सब्सक्राइब था यहां की लोकेशन और जैसे कि हर जगह करा है अगे फूड, सर्वेस और अम्बियंस देशनी वेसा उसको रखते हुए इसका सिधान रखते हुए इस कैफे को मैंने बहुत प्यार से और बहुत प्रेंग से बनाया गए और जो कि आप आजकर ब्रिंक्स और लौंच का फैशन है तो मैंने इसमें इसका नाम स्विच इसलिए रखता है कि जो लोग जनरली कैफे में इंजोई करना चाहते है तो उसको मुजिक विदाउट ब्रिंक्स इंजोई करने के लिए इस कैफे के लिए आप उसको आगी सर जनरली कैफे में एक सिर्फ और एक अबियेंस तक वो सीमिच हो जाता है मैंने यहां का मेन्यू बहुत अनक तरीके से डिजाइन किया इसकी प्रेजेंटेशन प्लस यहां का साउंड सुस्टफ एक क्लब की तरह मैंने इंस्टोर कराई तो कोई अपना वर्ड़े या कोई अब वह दो जाता है जो एक नॉर्मल रेगुलर के वह नहीं कर सकता है वह यहां पर इंज्वाइब कर सकता है यह आपको दास पार्टी में लब्दा ठीप आता है यह जबस्टर और फैमली दोनों पे लिए जवा है दिक्स के बिना इस जवा को चलाने के लिए मैंने इसको इसमें प्रिस्ट दिया इसमें इसका राम यह फैशन वी कहां पर लग रहा और कौन सी डेट पर लग रहा है यहां पे विटेश्याफ होटल है उसमें आरही है और यह सुबह ग्यारा बज़े से साथ के दस्वाइब हैं हमारे चैनल के मार्दे में से क्या लोगों से कहना च करें चानता हूं कि यह इंडस्ट्री आप पॉपिस रिवाइवल मूट में आरही है और हम इस